अन्न दाता की सम्रिद्धी और आत्म निर्भर भारत में उनकी एहम भाविदारी सुनश्रित करने के लिए प्रधानमंत्री श्री नरींद्र मोदी जी के दूरदर्शी नित्रित्तु में लगातार प्रयास किये जा रहे हैं नरींद्र मोदी जी की 20 वर्षों की सिवा यात्रा किसानी और गाव गरीब के बेहदरी के लिए समर्पित रही है उनके नित्रित्त में राज्य एवं राश्टी एस्तर पर क्रिशी को आधुनिक बनानी के लिए अभूत पुर्व प्रयास किये गए है जैवी खेती, सिचाई, फसल बीमा, क्रिशी सुधार कानून जैसे सभी कदम इस बात की मिसाल है इस कड़ी में शामिल है उच्च गुडवत्ता और पोशन वाली बायो फोटीफाइट किस्मों इवं बदलती जलवायू की अनुरूप नवीनितम क्रिशी तकनीकों का विकास इस वर्ष उच्च पोशक तक्पू से भरपूर, रोग रोधी तथा जलवायू अनुकूल 35 किस्मों का विकास किया गया है जैसे की सूखा प्रभावित शेत्रों के लिए चने के किस्म, साथी, अरहर एवं सोयाबीन की कम अवधी में पकने वाली रोग रोधी किस्मों का विकास किया गया है जलवायू अनुकूल धान के किस्में विकसित की गई है जो रोग तथा खर पतवार नाशे प्रतिरोधी होने के साथ साथ शारी भूमियों के लिए भी उप्यूक्त है अधिक प्रोटीन आयरन, जिंक और विटमिन वाली गेहू, बाजरा इव मक्का की किस्में इस कड़ी में शामिल है किनोवा, कूटू, विंडबीन और बाकला की भी नई किस्म विकसित की गई है तिलहन में आत्म निरभरता के लिए सरसो और सोया बीन की उच्चुगुडवत्ता वाली किस्मों का भी विकास किया गया है कृष में शोध और नवाचार को बढ़ावा देनी की दिशा में आज एक और नया अध्याय जुड रहा है अंठावन करोन की लागत से रायपुर में भारती क्रिशि अनुसंधान परिशत की अंतरगत एक नए राष्टिय जैविक स्ट्रेस प्रबंधन संस्थान की शुर्वात हो रही है इसमें अनुसंधान के साथ साथ चात्रों के लिए सनात कोतर तक की शुक्षा की वेवस्था है परिसर में प्रशासनिक एवं अनुसंधान भवनों के अलावा लाइब्रेरी तदा चात्रबास की भी सुविधा है यह संस्थान 36 गड़ के चात्र चात्राओं के लिए विशेश अवजर लाएगा साथ ही किशिके शेत्र में नवाचार के प्रयासों को और तेजी देगा राष्टी जयविक स्ट्रिस प्रबंधन संस्थान राइपूर के नवनर्मित परिसर तथा 35 विशेश कुनों वाली फसलों के किस्मों को आज माननी प्रधान मंत्री जी कर रही है राष्ट को समर्पित